नमस्कार, स्वागत है आप सभी का bihar anm 8853 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आज आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया का इंतजार कर रहे होंगे कि, कि कितनी जल्दी bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया शुरू हो जाए। हम लगातार आपको bihar anm 8853 भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको दे रहे हैं। हमारे द्वारा दी गई सभी अपडेट मीडिया रिपोर्ट एवं आयोग द्वारा प्राप्त जानकारी के माध्यम से होती हैं। दोस्तों आज हम bihar anm 8853 भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया कब तक पूरी हो जाएगी, उसके बाद ज्वाइनिंग प्रक्रिया के संबंध में सीएम नीतीश कुमार का क्या नया बड़ा आदेश जारी हुआ और नियुक्ति के संबंध में अधिकारियों को क्या निर्देश दिया गया, क्या नियुक्ति प्रक्रिया कब तक पूरी कर ली जाएगी।
दोस्तों अभी
हमारे चैनल Sarkari RNA को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी, क्योंकि आज का यह वीडियो आपके लिए बेहद खास होने वाला है। हमने दोस्तों आपको पिछले वीडियो, वीडियो के माध्यम से बताया था कि bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया के संबंध में सीएम नीतीश कुमार ने सभी अधिकारियों को कड़ा निर्देश दिया था कि bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा कर किया जाए और अधिकारी स्वयं इसकी समीक्षा करें। तो एक बात इसमें क्लियर है, जैसे ही सीएम नीतीश कुमार का आदेश जारी हुआ था तो सभी अधिकारी anm के जिले वाइज खाली पड़े पदों का डाटा इकट्ठा करने में लग गए थे। bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया की सूची लगभग आधी तैयार हो चुकी है और बस कुछ दिनों का और समय लग सकता है। जैसे ही संपूर्ण सूची तैयार की जाएगी तो bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया की आधिकारिक घोषणा आयोग अपने वेबसाइट के माध्यम से करेगा। लगभग 8853 पदों की वैकेंसी पर anm की नियुक्ति की जाएगी। वहीं स्वास्थ्य विभाग में लगातार डॉक्टरों एवं स्वास्थ्य कर्मियों की विभिन्न पदों पर अस्थायी नियुक्ति की जा रही है। ऐसे में भारी संख्या में नए नियुक्ति कर्मियों को राज्य स्तरीय समारोह के जरिए नियुक्ति पत्र देने का भी फैसला किया गया है। मतलब अब जो नियुक्ति पत्र की घोषणा की जाएगी वो राज्य स्तरीय समारोह के जरिए की जाएगी। मतलब एक समारोह का आयोजन जिले वाइज में किया जाएगा और उसी समारोह में जिले में anm के खाली पड़े पदों का डाटा पहले तैयार किया जाएगा और डाटा तैयार करने के बाद स्वास्थ्य समिति के द्वारा anm के नियुक्ति पत्र का वितरण किया जाएगा।
स्वास्थ्य
स्वास्थ्य विभाग में लगातार डॉक्टरों एवं स्वास्थ्य कर्मियों के विभिन्न पदों पर अस्थायी नियुक्ति की जा रही है। ऐसे में भारी संख्या में नए नियुक्ति कर्मियों का राज्य स्तरीय समारोह के जरिए नियुक्ति पत्र देने का फैसला बड़ा अहम होने वाला है, जो बिहार सरकार के द्वारा जारी किया जाएगा। ऐसे में अब उम्मीद की जा रही है कि bihar anm आठ सौ तिरपन भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया नवंबर माह में हर हाल में पूरी की जाएगी। क्यों अब? क्योंकि आपको तो मालूम ही होगा कि बिहार में anm के 10,709 भर्ती को भी भरना होगा, जिसका भी अभी तक मेरिट लिस्ट तैयार नहीं हुई। ऐसे में उम्मीद की जा रही है पहले bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया को नवंबर में हर हाल में पूरा कर लिया जाएगा। उसके बाद bihar anm 10,709 भर्ती प्रक्रिया की मेरिट लिस्ट तैयार करके रिजल्ट की घोषणा की जाएगी। जैसे ही रिजल्ट की घोषणा होगी उसके बाद सभी छात्रों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया 10,709 भर्ती की जो होगी वो एक साथ नहीं होगी, वो शिफ्ट वाइज होगी। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया को नवंबर माह में हर हाल में पूरा कर लिया जाएगा। bihar anm 8853 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया में जो लगातार देरी की जा रही थी उसका सबसे बड़ा मुख्य कारण यह था कि बिहार में 8853 भर्ती प्रक्रिया में जो anm के खाली पड़े पदों का जो डाटा सत्यापित किया जा रहा था वो डाटा सत्यापन नहीं हो पाया था। ऐसे में bihar anm 8853 भर्ती प्रक्रिया की ज्वाइनिंग में लगातार देरी की जा रही थी।